दिल्ली में JDU की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में Sanjay Jha को JDU का कार्यकारी अध्यक्ष बना दिया गया है। आपको बता दें कि इसकी पहले से ही चर्चा थी, जिस पर अब मुहर लग चुकी है। कार्यकारी अध्यक्ष बनने के बाद Sanjay Jha ने कहा है कि उनकी कोशिश रहेगी कि JDU राष्ट्रीय स्तर की पार्टी बने और ये हम अपने नेता को गिफ्ट के तौर पर दे सकें। जिनको लगता था कि नीतीश कुमार अब खत्म हो गए हैं, इस बार के चुनाव में बिहार ने दिखा दिया है कि नीतीश कुमार की प्रासंगिकता आज भी वैसी ही है। आपको बता दें कि Sanjay Jha नीतीश कुमार के काफ़ी विश्वसनीय और खास नेताओं में से एक माने जाते हैं। वो राज्यसभा में JDU संसदीय दल के नेता भी इस बार बनाए गए हैं। इसके अलावा वो स्वर्ण जाति से आते हैं। बिहार में नीतीश कुमार को एनडीए के साथ लाने में Sanjay Jha की भी बड़ी भूमिका रही है। बैठक में देश के मौजूदा राजनीतिक परिदृश्य पर भी बातचीत हुई है। इस मौके पर आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री ललन सिंह, सांसद Sanjay Jha, JDU मंत्री अशोक चौधरी और दिलेश्वर कामत के अलावा तमाम वरिष्ठ नेता JDU के मौजूद रहे। वहीं JDU की तरफ से Sanjay Jha को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए जाने पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, आप क्या सोच रहे हैं, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए inkhabar Bihar के साथ।